Alright student, let's start. My name is Ritesh, uh, Ritesh Dahiya, और आज हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर का स्टार्ट करने वाले हैं जिसको कहते हैं gravitation. Now NEET के एग्जाम में आप इजीली एक क्वेश्चन एक्सपेक्ट कर सकते हैं इससे, और दो भी आ जाए तो किसी को ताज्जुब नहीं होता है। यूजुअली इसके, अ, एक या दो सवाल gravitation के चैप्टर से आ जाते हैं। टॉपिक्स इसमें थोड़े से ज़्यादा हैं लेकिन मुश्किल नहीं है, ठीक है। आपको अगर इसके फॉर्मूले आते हैं, कभी-कभी कैलकुलेशन थोड़ी सी मुश्किल हो जाती है, लेकिन वो एटॉमिक स्ट्रक्चर और हीट जितनी मुश्किल नहीं होती है, कभी-कभी थोड़ी सी मुश्किल हो जाती है, अदरवाइज बहुत ही आसान चैप्टर है ये, ठीक है। So let's start gravitation. So when we talk about gravitation, तो Newton gave his, uh, law of gravitation which says कि आपके अगर दो मास रखे हुए हैं कि एक मास एम वन है, दूसरा मास एम टू है, दोनों के बीच में आर की दूरी है, तो उनके बीच में जो अट्रैक्टिव फोर्स होगा gravitation, उसको हम कहते हैं G M one M two by R square. Right. Vector form में देखें तो इसको हम लिखते हैं G M one M two by R square R two one cap. यहाँ पे अक्सर आपको एक माइनस साइन लगा दिखेगा। माइनस साइन का सिंपल, uh, मतलब ये है कि ये आपका अट्रैक्टिव फोर्स है। जैसे इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स के Q one Q two by R square आपके चार्ज पे डिपेंड करता है, वो अट्रैक्टिव भी हो सकता है और रिपल्सिव भी हो सकता है। Gravitation force is always attractive. हाँ, ये जी है, इसकी वैल्यू आपको ध्यान रखनी है। जी की वैल्यू होती है six point six seven into ten to the power minus eleven newton metre square, per kilogram square. ये वाली जो इसकी डायमेंशंस है, आपसे चालीस बयालीस साल के अंदर बारह बार, जस्ट इमेजिन बारह बार या तो डायमेंशन डायरेक्टली पूछी हुई है या किसी और सवाल में जी की डायमेंशन का इस्तेमाल हो रहा था। तो इतनी इंपॉर्टेंट डायमेंशन है। एक ही सवाल है जो जस्ट इमेजिन वन फोर्थ बार आपके चैप्टर्स में, आपके एग्जाम्स में आया हुआ है। तो इसकी dimension M minus one L cube T minus two होएगी, ठीक है। डिराइव भी कर सकते हैं इसको, बट इसको आपको याद रखना पड़ेगा, तो फटाफट आपका वो सवाल हो जाएगा तो अगर दोबारा किसी ने वही सवाल पूछा तो। राइट। प्रॉपर्टीज ऑफ gravitation फोर्स की अगर हम बात करें तो gravitation फोर्स जो it's always attractive in nature, independent of medium between. तो दो अर्थ और मून है या कोई दो मासेस रखे हुए हैं, उनके बीच में अट्रैक्टिव फोर्स जो है वो इस बात के इंडिपेंडेंट होएगा उनके बीच में मीडियम क्या है। सेंट्रल uh, फोर्स है, मतलब आपके लाइन ज्वाइनिंग पे हमेशा वो एक्ट करेगा, तो इसका जो सेंटर मास है, इसका सेंटर मास है, उसके लाइन ज्वाइनिंग जो आपकी लाइन है, attractive force towards each other हमेशा लाइन ज्वाइनिंग पे होएगा। Right. Weakest force in nature अगर आप देखेंगे एक स्मॉल डिस्टेंस के लिए तो न्यूक्लियर फोर्स आपका जब फर्मी लेवल पे चले जाते हैं तो आपका सबसे ज़्यादा स्ट्रांग हो जाता है, उसका इलेक्ट्रोमैग्नेटिक और ग्रेविटेशनल फोर्स। ग्रेविटेशनल फोर्स जो है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होता है जब आपके मासेस बहुत ज़्यादा हों और डिस्टेंस बहुत ज़्यादा हो, जैसे अर्थ मून या फिर अर्थ सन वाला सिनेरियो करेंगे, अर्थ जुपिटर, तो उनके बीच में gravitation फोर्स जो है वो बहुत ज़्यादा वैल्यू रखता है बिकॉज मासेस बहुत ज़्यादा हो गए हैं, ठीक है। कंजर्वेटिव फोर्स है, कंजर्वेटिव फोर्स का मतलब ये है कि आपका वर्क डन पाथ पे डिपेंड नहीं करेगा, आपका पाथ पे, इसकी कोई वैल्यू नहीं होगी। राइट। चलो बेटा इसके बाद कुछ इस पे सवाल सॉल्व करते हैं।
आपका पहला सवाल है, 2017 में सवाल पूछा गया। Question says two astronauts are floating in gravitational free space having lost contact with their spaceship. तो दो लोग हैं, वो स्पेसशिप से उनका कांटेक्ट लूज हो गया, आसपास नियर विसिनिटी में कोई और प्लेनेट भी नहीं है और वो फ्री फ्लोट कर रहे हैं ऐसे स्पेस में, ठीक है। लेट्स अज्यूम उनके पास ऑक्सीजन है इनफ, ऑलराइट। सवाल ये कि they will move towards each other, move away from each other, will become stationary, keep floating at the same, at the same distance between them. तो वो क्या उसका बिहेवियर होएगा? यहाँ पे अगर कोई और एक्सटर्नल फोर्स नहीं है तो दोनों एक दूसरे को म्यूचुअली अट्रैक्ट करेंगे by G M M, G M M by R square से, so they will move towards each other. सिर्फ ये फंडामेंटल क्लैरिटी 2017 में नीट के एग्जाम में चेक की कि आपके दो मासेज हैं, इंडिपेंडेंट ऑफ कोई और फोर्स नहीं है, तो सिर्फ और सिर्फ ग्रेविटेशनल फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगा and they will move towards each other, ठीक है। सो ये option A, this would be the right answer, ठीक है। चलो अगला सवाल देखते हैं बेटा। अगला सवाल है नीट का अगेन प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। क्वेश्चन सेज अर्थ जिसका मास हमें दे रखा है six into ten to the power twenty four kilogram revolves around the sun with angular velocity of 2 into 10 to the power minus 7 radian per second। ये अपने को ओमेगा की वैल्यू दी हुई है इन अ सर्कुलर ऑर्बिट, और ऑर्बिट का रेडियस दे रखा है 1.5 into 10 to the power 8 kilometre. The force exerted by the sun on earth in newton, आपको ये बताना है कि सन कितना फोर्स लगा रहा है। ना कहने को ये सो कॉल्ड gravitation का सवाल है, बट एक्चुअली ये सर्कुलर मोशन का सवाल है। सिनेरियो ये है कि ये आपका ऑर्बिट, ये बीच में सन और ये आपका अर्थ यहाँ पे ऐसे मूव कर रही है और इसकी जो ओमेगा है उसकी वैल्यू अपने को दी हुई है, हमें बताना है यहाँ पे कितना फोर्स अप्लाई हो रहा है। तो इस केस में जो फोर्स अप्लाई होएगा बेटा उसको सेंट्रीपिटल फोर्स लिखेंगे F C, that will be equal to M R omega square. और हमें यह बताना है फोर्स कितना होगा, बस ये डेटा रख के आपकी वैल्यू आ जाएगी। सो मास ऑफ अर्थ दिया हुआ है six multiplied by ten to the power twenty four multiplied by radius अपने को दिया हुआ है one point five into ten to the power eleven metre. Now यहाँ पे जो स्टूडेंट्स गड़बड़ करते हैं वो डेटा अपने को दिया हुआ है ten to the power eight kilometre, उसको आप ऐसा यूनिट में मीटर में कन्वर्ट करेंगे, so it will be ten to the power eleven multiplied by omega square, यानी कि two into ten to the power minus seven का स्क्वायर। तो इसे जब हम सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा six multiplied by one point five, one point five multiplied by two का स्क्वायर यानी कि फोर मल्टीप्लाइड बाय टेन की पावर देख लेते हैं। सो हो जाएगा ten to the power twenty four multiplied by ten to the power eleven multiplied by ten to the power minus fourteen, ठीक है। इसे सॉल्व करेंगे तो सिक्स को वन पॉइंट फाइव से जब आप मल्टीप्लाई करेंगे ये आ जाएगा नाइन, नाइन को फोर से मल्टीप्लाई करेंगे ये आ जाएगा आपका थर्टी सिक्स मल्टीप्लाइड बाय टेन की पावर देख लेते हैं, आ, ये ट्वेंटी फोर माइनस फोर्टीन यानी कि टेन, और टेन के साथ जब आप इलेवन ऐड करेंगे तो ट्वेंटी वन हो जाएगा, तो ten to the power twenty one, which means option D would be the right answer. I hope ये सॉल्यूशन आपको समझ में आया। Next question, question says Which of the following statements about the gravitational constant is true? आपका जो कैपिटल जी है उसके बारे में इनमें से कौन सी स्टेटमेंट ट्रू है? पहली स्टेटमेंट है it depends on value of the masses. ये आपका डिपेंड करता है आपके मासेस की वैल्यू पे। नाउ कई बार स्टूडेंट इस बात पे कंफ्यूज हो जाते हैं कि जैसे हम फोर्स को लिखते हैं F is equal to G M one M two divided by R square, तो इसका मतलब है जी की वैल्यू हो गई F multiplied by R square divided by M one M two. Now कुछ लोग कहते हैं यहाँ पे जी जो है वो एम वन एम टू के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। आंसर इज नो. जी आपका यूनिवर्सल कांस्टेंट है, अगर आप एम वन एम टू बढ़ा रहे हैं तो मास आपका बढ़ जाएगा या फिर रेडियस को बढ़ना होगा। ये अगर कम कर रहे हैं तो ये दोनों की वैल्यू कम हो जाएगी। जी आपका जो है वो यूनिवर्सल कांस्टेंट है, वो एक पर्टिकुलर यूनिट में कांस्टेंट ही रहेगा। It has no unit. Now ये पहला स्टेटमेंट आपका गलत है, दूसरा स्टेटमेंट आपका गलत है। It has same value in all system of units, ये बात भी गलत है। अगर आपकी वैल्यू जो है जी की वैल्यू अगर आप न्यूटन में और मीटर स्क्वायर पर किलोग्राम स्क्वायर में निकाल रहे हैं, उसी को अगर आप सीजीएस सिस्टम में ले जाएंगे वैल्यू उसकी बदल जाएगी। सो ये सिस्टम, ये वाला भी ऑप्शन गलत है। लास्ट ऑप्शन से it does not depend on nature of the medium in which bodies are kept. Now ये जो जी है आपका, it does not depend on जो आपका मीडियम है उस पर डिपेंड नहीं करता है। तो ये वाला ऑप्शन आपका राइट ऑप्शन है, ये आपको चार नंबर दे के जाएगा। आई होप ये चीज़ आपको समझ में आई। नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं acceleration due to gravity. Now acceleration due to gravity क्या है? ये एक्चुअली आपका फोर्स पर यूनिट मास है, इसको हम छोटा जी के नाम से भी जानते हैं। तो इसको हम कहते हैं ग्रेविटेशनल फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जो है, अगर आप दो बॉडीज़ के बीच में बात करेंगे तो ये आपकी दो बॉडीज़ हैं, उनके बीच में जो आपका फोर्स लगेगा that will be equal to G M one M two divided by R square. ठीक है, अगर हम वो सिनेरियो कंसिडर करें कि ये आपका अर्थ है और अर्थ के ऊपर आपने एक बॉडी को रखा हुआ है, एक बंदा खड़ा हुआ है, इन दोनों के बीच में जो अट्रैक्टिव फोर्स लगेगा, अर्थ इसको खींचेगी या अर्थ को अपनी तरफ खींचेगा, उसकी वैल्यू होएगी this will be equal to G M one M two divided by R square, और एम वन आपकी अर्थ का मास है, एम टू आपके ऑब्जेक्ट का मास है, ऐसा हम यहाँ पे कह रहे हैं। नाउ जब हम बहुत close to surface of earth हो जाते close to surface of earth हो जाते हैं तो ये जो वैल्यू है जिसको हम कहते हैं जी मल्टीप्लाइड बाय आपका ये एम वन जो है इसे मास ऑफ अर्थ कहते हैं, ये ten to the power twenty four की रेंज में है। रेडियस ऑफ अर्थ है ये आपका सिक्सटी फोर हंड्रेड किलोमीटर्स है, राइट। इसको जब हम यहाँ वैल्यू फिट कर देते हैं तो इसकी जो वैल्यू आ जाती है, जो आपका फोर्स बन जाता है फोर्स, उसको आप लिखते हैं, इसकी वैल्यू सॉल्व करके आ जाती है एम टू यानी कि जो आपकी बॉडी का मास है मल्टीप्लाइड बाय जी, और जी की वैल्यू 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर के आसपास होती है। अगेन ये आपके लोकेशन पे डिपेंड करेगी और बहुत सारे फैक्टर्स पे डिपेंड करेगी, अभी उन सब की बात करते हैं। जी की वैल्यू हो गई आपकी G M by R square, ठीक है। और जी की वैल्यू यहाँ पे अगर आ, कुछ सवाल ऐसे होते हैं जहाँ पे डेंसिटी दी होती है, आपको कहते हैं दो प्लेनेट है उसमें कंपेयर करो कि यहाँ की अर्थ की डेंसिटी जो है दूसरा प्लेनेट है उसकी डेंसिटी डबल है, हाफ है, तीन गुना है, और रेडियस उसका डबल है, हाफ है, तीन गुना, समथिंग लाइक दैट. वहाँ पे जी आपको कंपेयर करना होता है। तो यहाँ पे अगर आप मास को डेंसिटी मल्टीप्लाइड बाय वॉल्यूम रख दें तो ये जो वैल्यू आ जाती है आपकी जी की, इसको आपने ध्यान रखना है formula G will be equal to four by three pi rho G R. ठीक है, तो जी आपका अगर डेंसिटी के टर्म्स में हम कंपेयर कर रहे हैं तो जी आपका प्रोपोर्शनल हो जाएगा डायरेक्टली आर के, अदरवाइज जी आपका इनवर्सली प्रोपोर्शनल है आर स्क्वायर के। Right, value of acceleration due to gravity vary due to the following factors. ये आपके चार फैक्टर हैं जिनकी वजह से वेरी करती है। uh, पहला है शेप ऑफ द अर्थ। तो अगर हम अपने अर्थ को कंप्लीट स्फेरिकल मान लें तो जी की वैल्यू यूनिफॉर्म हो जाएगी, लेकिन अर्थ का जो शेप वाला फैक्टर है, अर्थ का शेप थोड़ा सा डिफरेंट है, ऊपर से चपटी है। ठीक है, 21 किलोमीटर्स उसका रेडियस जो यहाँ पे और यहाँ पे उसका फ़र्क है, उस वजह से जी की वैल्यू आपकी चेंज आएगी। Height above the earth surface, तो अर्थ के सरफेस से आप कितना ऊपर जा रहे हैं उसका वेरिएशन आएगा। अब इन चारों को डिटेल में देखेंगे। Depth below the earth surface, कितना आप नीचे टनल डिग करके जा रहे हैं उसकी वजह से फैक्टर वो आएगा। और चौथा है आपका रोटेशन का, तो अर्थ जो रोटेट कर रही है उसकी वजह से आपका जी का फर्क आएगा। ठीक है, इन चारों को एक एक करके देखते हैं, चारों पे वो सवाल बनते हैं अपने। तो अगर हम अर्थ के उसकी बात करें, थोड़ा सा एग्जैजरेटेड है जिससे आपको फ़र्क दिखाई दे और ये याद रहे। तो ये बेटा आपका अर्थ का इक्विट इक्वेटोरियल रेडियस है, ये आपका पोलर रेडियस है। पोलर रेडियस थोड़ा सा कम है, एक्चुअली इक्वेटोरियल रेडियस जो है आपका 21 किलोमीटर के आसपास ज़्यादा है, और उस वजह से हम कहेंगे क्योंकि जी आपका वन बाई आर स्क्वायर होता है इन्वर्सली प्रोपोर्शनल, और क्योंकि आर इक्वेटर की वैल्यू आपकी पोल से ज़्यादा है, इस वजह से आपका जो पोल पे जी की वैल्यू आएगी, ठीक है, वो थोड़ी सी ज़्यादा आएगी इक्वेटर पे। ठीक है, तो आपके पोल पे यहाँ जी की वैल्यू ज़्यादा होएगी as compare to G pole. ठीक है, इसको आपने ध्यान रखना है। आ, ऐसे डेटा दे रहा हूँ आपको याद रखने के लिए, अगर याद रखना चाहें तो point one point zero one eight का मीटर पर सेकेंड स्क्वायर का इन दोनों के बीच में डिफरेंस आता है। Therefore weight of the body, ये लाइन ध्यान रखना, weight of the body increases at it is taken from equator to the pole. तो जैसे जैसे हम इक्वेटर से पोल जाएंगे आपका वेट, किसी भी ऑब्जेक्ट का वेट जो है वो बढ़ेगा। ठीक है, तो वेट आपका यहाँ पे अगर मान लीजिए मेरा वजन 70 किलो है, अगर मैं पोल्स पे गया तो हो सकता है वहाँ पे मेरा वजन उसी वेइंग मशीन में जब मैं करूँ तो वो उसी वेइंग मशीन में वजन 72 किलो आ जाएगा। वाई? बिकॉज जी की वैल्यू थोड़ी सी वहाँ पे इंक्रीज हो गई है। ठीक है, चलो नेक्स्ट फैक्टर पे चलते हैं, वेरिएशन विद हाइट। तो हाइट के साथ वेरिएशन है, जी को हम लिखते हैं G dash will be equal to G M by R plus H square, because यहाँ पे सेंटर से डिस्टेंस अगर आप एच हाइट पे गए तो सेंटर से डिस्टेंस आपका आर प्लस एच हो जाएगा, तो ये आपकी जी की वहाँ पे इफेक्टिव वैल्यू होएगी। नाउ इसी को हम ये कहते हैं एच की वैल्यू अगर बहुत छोटी है तो ये आपका, मैं यहाँ पे दो फॉर्मूले देता हूँ स्टूडेंट्स को। हम यहाँ पे कहते हैं कि जी डैश जो है उसको आप लिखेंगे जी इसको चलो पहले मैं डिराइव भी कर देता हूँ आपके लिए, ठीक है। तो ये वैल्यू जो आएगी this will be something like, इसको आप लिखेंगे G M multiplied by R plus H to the power minus two, ठीक है, ये वाली जो वैल्यू है। नाउ इसी को अगर आप आर ई से मल्टीप्लाई कर दें और आर ई स्क्वायर से डिवाइड कर दें, तो आर ई स्क्वायर से मल्टीप्लाई और डिवाइड कर देंगे तो ये तो वैल्यू आपकी जी बन गई। तो ये आपका जी डैश जो है ये हो जाएगा जी मल्टीप्लाइड बाय, इसको एक काम करते हैं डिवाइड के टर्म में लिखते हैं, कंफ्यूजन नहीं होगा आपको एग्जाम हॉल में। So G divided by one plus H by R E, H by R E का स्क्वायर, ये आपकी जी डैश की वैल्यू होगी। इसको मैं कहता हूँ ये आपका असली फॉर्मूला है, असली घी है ये, ये आपका असली फॉर्मूला है। ये आपको तब इस्तेमाल करना है जब जी की वैल्यू आपकी 400 किलोमीटर से ज़्यादा है, या जी आपका जी डैश के कंपेरेबल है, या फिर जो डिस्टेंस की बात हो रही है वो आपका आर ई के कंपेरेबल है। अगर आर की वैल्यू जो आपने एच हाइट ली है, आर की वैल्यू एच से बहुत ज़्यादा है या एच बहुत कम है, आ, मान लीजिए हम 20-30 किलोमीटर की बात कर रहे हैं, 100 किलोमीटर की, 200 किलोमीटर की बात कर रहे हैं, तो उस केस में इसी पे बाइनोमियल अप्रोक्सीमेशन लगा के इसकी वैल्यू हो जाएगी G one minus two H by R. ये आपका नकली फॉर्मूला है और ये एप्लीकेबल है जब आपकी एच जो है वो लेस देन आपका 400 किलोमीटर ले लीजिए। अगर 400 किलोमीटर या जी बाय टेन का वेरिएशन है तो आप ये नकली फॉर्मूला यूज़ कर सकते हैं, बट उससे ज़्यादा है तो आप फिर असली असली घी वाला फॉर्मूला इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। तो ये आपकी हाइट के साथ वेरिएशन हो गई। नेक्स्ट देखते हैं डेप्थ, डेप्थ के साथ कैसे वेरिएशन आएगी। ये फॉर्मूले आपको ध्यान रखने हैं, डायरेक्ट फॉर्मूले पे सवाल बनते हैं, राइट। डेप्थ के साथ जब इसकी वेरिएशन देखेंगे तो डेप्थ के साथ आपकी जो वेरिएशन आती है कि अगर आप नीचे डी या डेप्थ पे चले गए तो आपका फॉर्मूला हो जाता है G one minus D by R, ठीक है। सो ये आपका जी डैश इफेक्टिव वैल्यू यहाँ बन जाती है, ऑलराइट। और इसी को अगर आप देखेंगे डेंसिटी के टर्म में तो ये वाली वैल्यू आती है, बिकॉज वहाँ पे जो आपका आर था उसको अब हमने आर माइनस डी कर दिया है, ऑलराइट। ये आपका डेप्थ के साथ वेरिएशन है, डायरेक्ट इन फॉर्मूले पे सवाल बनते हैं, इनको ध्यान रखना है। नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं variation due to rotation of earth. तो अर्थ जब अपनी एक्सिस पे रोटेट कर रही है तो कोई अगर ऑब्जेक्ट यहाँ पे है तो उसको बाहर की तरफ यहाँ पे एक सेंट्रीफ्यूगल फोर्स महसूस होएगा और उसका प्लेन जो है वो ये वाला प्लेन है जिसमें उसका सर्कुलर मोशन हो रहा है। ना बिकॉज ऑफ दैट जो आपका जी है वो आपका वेरी कर जाता है G minus omega square omega square R multiplied by cos square lambda. Lambda आपका ये एंगल है, इसको ध्यान रखना। तो ये आपका लैम्डा, इसको एंगल कह रहे हैं, यूजुअली स्टैंडर्ड फॉर्मूले में ये लिखा होता है, कई बार थीटा भी होता है। तो लैम्डा जो है ये आपका एंगल है और ये एंगल आपका इक्वेटर से जो एंगल बन रहा है वो है। इसको आपने ध्यान रखना है कि कई बार आपको इक्वेटर से ना आपको वर्टिकल पोल से एंगल दे देते हैं। दैट इज द केस, आपको कॉस थीटा की जगह यहाँ पे साइन स्क्वायर थीटा यूज करना होगा, राइट। और इसको ये देखोगे 90 डिग्री आपका लैम्डा जो है पोल के लिए हो जाता है, इक्वेटर के लिए 0 डिग्री होएगा बिकॉज हॉरिजॉन्टल पे लैम्डा की वैल्यू 0। यहाँ जब जाएंगे तो आपका एंगल 90 डिग्री हो गया। If that is the case, G आपका पोल पे जी बन जाएगा, इक्वेटर पे जी माइनस ओमेगा स्क्वायर हो जाएगा।
कुछ सवाल यहाँ पे ऐसे भी बने हुए हैं कि आपकी आ, सवाल ये कि कोई एक ऑब्जेक्ट इक्वेटर पे रखा है और कितनी ओमेगा से घूमे है कि उसको वेटलेस फील होए। If that is the case तो जी इक्वेटर वाले उसकी वैल्यू आप जीरो कर देंगे, ओमेगा स्क्वायर आर की वैल्यू जीरो हो जाएगी, तो यहाँ पे आपकी ओमेगा की value will be equal to under root G by R. इसको जी के इक्वेट करेंगे तो ओमेगा को कितनी तेजी से अर्थ को घूमना पड़ेगा, क्या इक्वेटर वाले बंदे को फीलिंग आए कि अब मैं स्पेस में पहुंच गया हूँ, तो वो आपका under root G by R would be the answer. ठीक है, सो इसको ऐसे भी करके आप सॉल्व कर सकते हैं। ऑलराइट, चलो जी पोल और इसका एक डेटा है, हालांकि किसी काम का नहीं है बट फिर भी मेरे पास है तो मैं आपको दे रहा हूँ। पोल और इक्वेटर के बीच में जो आपका फ़र्क है वो पॉइंट ज़ीरो थ्री फोर के आसपास है, और आपने पहले देखा था आपकी शेप की वजह से पॉइंट ज़ीरो वन एट था, इन दोनों को ऐड करके पॉइंट ज़ीरो फाइव के आसपास आपका फ़र्क आता है जी, जी का इक्वेटर और पोल के बीच में। पोल पे जी हमेशा हायर होगा, इसको ध्यान रखना। ऑलराइट, आई होप ये चीज़ें क्लियर हैं। ऑलराइट, अगला सवाल सॉल्व करते हैं। दो हज़ार उन्नीस में नीट, नीट के एग्जाम में आपसे पूछा गया। Question says a body weighs 200 newton on the surface of earth, how much will it weigh half way down the centre of earth. वो सेंटर ऑफ अर्थ में अगर आप आर ई बाई टू के डिस्टेंस पे चले जाएंगे टुवर्ड सेंटर ऑफ अर्थ, तो वहाँ पे उसका वजन कितना होएगा। नाउ सिनेरियो ये है कि ये आपके बॉडी, ये आपका यहाँ पे जब आपने इसका वजन लिया तो उसके ऊपर फोर्स आया आपका 200 न्यूटन, राइट, यानी कि उसका एम जी जो आया वो 200 न्यूटन आया। अब हम चले गए यहाँ पे एक डिस्टेंस पे जिसको आप कहेंगे आर ई बाई टू, और ये आपका सेंटर ऑफ अर्थ है यहाँ कहीं पे, और ये आप आर ई बाई टू के डिस्टेंस पे आ गए। वहाँ जो आपका जी डैश हो जाएगा, G dash that will be equal to G one minus D by R E, right. और यहाँ अपने को डी की जो वैल्यू है वो आर ई बाई टू दे रखा है, तो जी डैश जो है आपका ये हो जाएगा G dash will be equal to G multiplied by one minus R E by two. ठीक है, ये आपका R E R E cancel हो जाएगा, one minus one one minus one by two बचेगा, तो जी डैश की वैल्यू हो गया आपकी जी बाई टू। तो अब क्योंकि आपका जो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी है वो हाफ हो गया है, तो उसका जो एफ डैश आएगा that will be equal to M G dash, that will be equal to आपका M multiplied by G by two, और एम जी की वैल्यू अपने को ऑलरेडी पता है दो सौ न्यूटन है, so this will be equal to two hundred by two यानी कि hundred newton. So that means option number A आपका hundred newton, this will be the right answer. दो हज़ार सत्रह में आपसे सवाल पूछा गया, question says acceleration due to gravity at a height of one kilometre above the surface, above the earth is same as uh, at the depth of D. Height आपकी वन किलोमीटर है, डेप्थ आपकी D है, below the surface of earth, then D की वैल्यू हमें बताना है क्या होएगा। नाउ यहाँ पे क्योंकि आपका ये जो डायमेंशन दिए हुए हैं हाइट के, ये आपका चार सौ किलोमीटर से बहुत छोटे हैं, तो हम यहाँ पे अपना नकली वाला फॉर्मूला यूज़ कर सकते हैं। तो हम ये कह सकते हैं हाइट के लिए जो आपका जी डैश आएगा उसको आप लिख सकते हैं जी वन माइनस इसको आप लिख सकते हैं this will be equal to G one minus two H by R E, और इसकी वैल्यू बराबर है डी के, ठीक है, डी डेप्थ के। तो जी डी डेप्थ का फॉर्मूला लिखेंगे G one minus D by R E. Now इन दोनों को अगर आप कंपेयर करेंगे इस फॉर्मूले और इस फॉर्मूले को, तो आप ये कह सकते हैं कि two H by R E will be equal to D by R E, और यहाँ पे हम ये कह सकते हैं कि H will be equal to, नहीं, D will be equal to, D की वैल्यू बतानी है अपने को, तो D will be equal to two H. Now H अपने को एक किलोमीटर दे रखा है, सो डी की जो आपकी वैल्यू है that will be equal to two kilometre. NEET में चार नंबर, यानी कि option C would be the right answer. I hope ये सोल्यूशन आपको समझ में आया। ऑलराइट, नेक्स्ट क्वेश्चन चालू करते हैं। Question says two planets have the same average density. अपने को एवरेज मास डेंसिटी दोनों की बराबर दी हुई है, but their radii are R one and R two, पर उनके रेडियस जो हैं वो आपके आर वन आर टू हैं। If acceleration due to gravity on these planets be G one and G two, आपके एम्स का सवाल है, जी वन जी टू आपको एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी दी हुई है। अब हमें कंपेयर करना है जी वन जी टू का रेशो आर वन आर टू के रेशो में कैसे आएगा। ना ये बात अपने को पता है, जी की जो वैल्यू होएगी वो आप डायरेक्टली प्रोपोर्शनल लिखते हैं आर के, ठीक है। या भाई हमने फॉर्मूला देखा था four by three pi rho G R, तो आपकी जी की वैल्यू डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगी आर के, ठीक है। तो इसका मतलब है आपका G one divided by G two, अगर डेंसिटी दे रखी है उस वाले केस में, ठीक है, G one by G two will be equal to R one by R two, direct ये वैल्यू लिख सकते हैं। हेंस आपका option A would be the right answer. Next question on the same topic. Question says at what altitude in meter uh, will the acceleration due to gravity be 25% of that of earth surface, और uh, uh, इसकी वैल्यू चा, चार वैल्यू चार ऑप्शन दे रखे हैं अपने को। नाउ सिनेरियो ये है कि ये आपकी अर्थ, अर्थ से आप ले गए उसको एच हाइट पे, ये आपका सेंटर ऑफ अर्थ, ये आर ई आपका रेडियस, ये एच आपकी हाइट। तो वहाँ पे हम चाहते हैं जी की वैल्यू जी बाय फोर हो जाए, तो यहाँ पे जो जी डैश है that should be equal to G by four, और जी आपका यहाँ पे सरफेस ऑफ अर्थ पे आपका छोटे जी की वैल्यू है। हमें बताना है या एच की वैल्यू कितनी होगी। नाउ यहाँ पे अब हम असली फॉर्मूला यूज़ करेंगे, यहाँ पे नकली फॉर्मूला नहीं जाएगा। असली फॉर्मूला जो है उसको आप लिखते हैं जी डैश, बिकॉज जी आपका कंपेरेबल है। ये अगर वन बाय टेन का रेशो हो तो आप आराम से नकली फॉर्मूला यूज़ करें, बट अगर उससे ज़्यादा है तो असली करना चाहिए अपने को use. So this will be equal to G divided by one plus H by R E का स्क्वायर। नाउ जी डैश की जो वैल्यू है उसको आप यहाँ लिख सकते हैं जी बाय फोर। अगर ये देखेंगे तो आपका जी और जी कैंसिल हो जाएगा, इसको डलाएं इसको डलाएं तो, और दोनों चलो इसको आप लिख सकते हैं one plus H by R E का square will be equal to four, दोनों तरफ अंडर रूट ले लें तो बचेगा one by H by R E is equal to two. One को इधर ले जाएं, सो हम ये लिख सकते हैं H divided by R E will be equal to one, which implies H will be equal to R E. तो अगर आप आर ई की हाइट पे चले जाएंगे, डेटा को ध्यान रखना, अगर आप R E radius of earth की हाइट पे चले जाएंगे तो इफेक्टिव जी आपका वन बाय फोर हो जाता है। So which means option B would be the right answer. Alright, uh, next question. Question says, uh, if the radius of earth shrinks by 1.5% for some reason, अगर मान लीजिए आपका अर्थ का जो रेडियस है वो डेढ़ परसेंट कम हो गया, mass remaining the same. Now यहाँ पे ऐसे सवाल मत पूछना कि अगर 1.5 रेडियस कम हो गया तो पेड़ कहाँ गए, समुद्र कहाँ गया, बिल्डिंगें कहाँ गई, मेरा घर कहाँ है, वो सब ऐसी कोई बात नहीं करते, हाइपोथेटिकल सवाल है। Then value of acceleration due to gravity changes by, तो अब जो नई सरफेस है उस पर जी की वैल्यू क्या होगी हमें ये बताना है। नाउ इसको अगर देखेंगे आप तो एरर एनालिसिस करें अगर, तो जी है उसको हम लिखते हैं this will be equal to G M by R square, ठीक है। इसका मतलब ये होगा, आप इसको लिख सकते हैं delta G by G will be equal to delta M by M plus twice delta R by R. मैं जानबूझ के आपके लिए पूरा सॉल्व कर दिया यहाँ पे। तो मास के क्योंकि डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, आर के क्योंकि स्क्वायर के प्रोपोर्शनल है, तो ये आपका एरर एनालिसिस ऐसे आएगा। नाउ इस केस में मास जो है वो तो आपका सेम है, तो डेल्टा एम बाई एम तो आपका जीरो है, राइट। तो डेल्टा एम बाई एम में कोई चेंज नहीं आया। डेल्टा आर बाई आर जो है वो आपका 1.5% दिया हुआ है, उसको आप 2 से मल्टीप्लाई करेंगे तो delta G by G percentage में that will be equal to 3%। तो इसका मतलब है कि 3% का चेंज आ जाएगा। हेंस आपका option number C three percent, that would be the right answer. Next question. Question says an object weighs 72 newton on earth, its weight at a height of r by 2 क्या होएगा, हमें वैल्यू बताना है। तो सिनेरियो ये है कि आपका मास यहाँ पे रखा हुआ है, जब आपने इसका वेट निकाला है एम जी, उसकी वैल्यू आई 72 न्यूटन, ठीक है। अब आप उसको यहाँ पे, ये आपका रेडियस सेंटर ऑफ अर्थ है, रेडियस ऑफ अर्थ है, अब आप उसको आर ई बाई टू के हाइट पे ले गए, ठीक है। यहाँ पे जो हमने वेट निकाला तो उसका एम जी डैश आएगा, हमें एम जी डैश की वैल्यू बतानी है। तो यहाँ पे एम जी की वैल्यू 72 आ गई, जी डैश की वैल्यू देखेंगे उसको आप लिखते हैं जी, यहाँ पे क्योंकि आर हाइट जो है आपका वो आर के कंपेरेबल है, तो यहाँ पे असली फॉर्मूला यूज़ करेंगे हम, divided by one plus H by R E का स्क्वायर। सो इसकी वैल्यू हो जाएगी G one plus H by R E, H की वैल्यू आप रख दें यहाँ पे ही आ जाएगा आपका आर ई बाई टू और आपका R E R E cancel हो जाएगा, यानी कि वन बाई टू का स्क्वायर। ना इसको वन बाई टू लिखेंगे तो ये आपका बनेगा थ्री बाई टू, स्क्वायर करेंगे तो बनेगा फोर बाई नाइन, नाइन ये बनेगा आपका आ, चलो लिखे देता हूँ इसको मैं आपके लिए। ये आएगा G divided by three by two का स्क्वायर। Now three by two का स्क्वायर करेंगे तो नाइन बाय फोर आएगा और ये फोर ऊपर चला जाएगा, तो जी डैश जो है वो बन गया आपका four by nine G. Now यहाँ पे जो आपका एम जी है वो 72 है, तो अगर यहाँ पे भी आप एम से मल्टीप्लाई करेंगे, यहाँ भी एम से मल्टीप्लाई करेंगे, इस एम की एम जी की वैल्यू हमें 72 पता है, तो वहाँ पे जो आपका एफ डैश आएगा उसकी वैल्यू हो जाएगी four by nine multiplied by seventy two. Now now इनको इससे हम कैंसिल कर देंगे तो आपकी वैल्यू आ जाएगी 32 न्यूटन। ठीक है, ये आपका 8 बचेगा, एट फोर या thirty two, which means option A thirty two newton, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरह से जी के वेरिएशन के सवाल आप सॉल्व कर सकते हैं। ऑलराइट, नेक्स्ट सेक्शन देखते हैं यहाँ पे। नेक्स्ट सेक्शन अपना gravitation field intensity for different bodies. Now NEET में यूजुअली इसके ऊपर सवाल बहुत कम पूछे जाते हैं, मैं जानबूझ के इसको बता रहा हूँ। एक सवाल है जो आता है, इसलिए मैं ये सारा सेक्शन करवा रहा हूँ, बाकी चीज़ों पे सवाल बहुत कम पूछे गए हैं, बट ये इलेक्ट्रोस्टैटिक में जो चीज़ें आपने पढ़ी हैं उसी का एनालॉगस है, उसी का एग्जैक्ट रिपीट टेलीकास्ट है। ठीक है, तो इसलिए क्विकली इसको कवर कर लेते हैं। अगर हम बात करें यूनिफॉर्म सॉलिड स्फीयर, नाउ ये ग्राफ आपसे कई बार पूछा गया है। ठीक है, तो इस ग्राफ को हम ये कहते हैं कि आपका जी जो है उसके इनसाइड अगर हम आपकी जी की वैल्यू देखेंगे तो जी की वैल्यू का ग्राफ ऐसे बनता है। एक्चुअली ग्राफ ऐसे बनेगा अगर आप साइन के साथ देखेंगे, बिकॉज ये अट्रैक्टिव फोर्स है इसलिए हम उसको माइनस जी लिखते हैं, बट अगर सिर्फ मैग्नीट्यूड की बात की जाए तो मैग्नीट्यूड आपका प्लस में ऐसे आएगा। यहाँ पे आपका जी जो है आ, वो वेरी कर रहा है आपका आर से, और ये बाहर आउटसाइड आपका जी वेरी करेगा वन बाय आर स्क्वायर से। राइट, जी इनसाइड है वो आपका G M R by R cube आएगा। इलेक्ट्रोस्टैटिक में फॉर्मूला आपको याद होएगा, आ, उसी को हम लिखते थे, ये आएगा आपका K Q R by R cube. ठीक है, सो सेम फॉर्मूला यहाँ पे G M by G M R by R cube, electric field inside हो गई। सरफेस पे G M by R square होएगा और आउटसाइड जी एम बाय छोटे आर स्क्वायर होएगा। छोटा आर आपका एक्चुअल डिस्टेंस है उस पॉइंट का जो आउट ऑफ द प्लेनेट हम बात कर रहे हैं यहाँ पे। अगर स्फेरिकल शेल की बात की जाए, स्फेरिकल शेल ऐसा है कि आपका थिन शेल है तो उसके अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड आपकी जीरो होती है, आपकी gravitation फील्ड भी उसके अंदर जीरो होएगी, बाहर आपकी वन बाय स्क्वायर से वेरी करेगी। सरफेस पे value G M by R square होएगी। एग्जैक्ट वो रिपीट टेलीकास्ट है इलेक्ट्रोस्टैटिक का। ये ग्राफ आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ये आपसे कई बार पूछा हुआ है, इसको ध्यान रखना। यूनिफॉर्म सर्कुलर रिंग की बात करें, ये भी बा, बात हमने वहाँ पे की हुई है। वहाँ पे आपका जो यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड के लिए जो इलेक्ट्रिक फील्ड आती थी ई, इलेक्ट्रिक फील्ड ई, उसको आप लिखते थे K Q X divided by under root of R square plus X square to the power three by two. Similarly यहाँ पे G M R divided by A square plus R square to the power three by two होएगा, सेंटर पर इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होएगी। यूनिफॉर्म डिस्क की अगर बात करें, यूनिफॉर्म डिस्क के लिए आपकी जो gravitation फील्ड हो जाएगी वो two G M by A square one minus cos theta. यही एग्जैक्ट वैल्यू वहाँ पे होती थी two K Q by R square one minus cos theta. ठीक है, सो एग्जैक्ट सेम वही चीज़ यहाँ पे यूनिफॉर्म डिस्क के लिए है जो यहाँ पे आपके लिए इलेक्ट्रोस्टैटिक और उसके फॉर्मूले काफ़ी एनालॉगस हैं। ऑलराइट, तो ये फॉर्मूले हैं, याद रह जाए तो कोई बुराई नहीं। इस वाले को ध्यान रखना, ये जो ग्राफ है आपका, ये ग्राफ कई बार पूछा हुआ है आपसे। ऑलराइट, नेक्स्ट बात करते हैं बेटा, यहाँ पे थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं gravitation पोटेंशियल एनर्जी की। Now gravitation potential energy of a body at a point is defined as amount of work done in bringing a body from infinity to that point against the gravitational force. Exact ये चीज़ इलेक्ट्रोस्टैटिक में भी हम बात करते हैं, gravitation में भी बात करते हैं। तो पोटेंशियल एनर्जी क्या है कि यहाँ अगर आपका एक चार्ज रखा हुआ है, इन्फिनाइट से दूसरा चार्ज लेके आ रहे हो, तो कहेगा मत आ यहाँ पे, कहेगा, मैं तो मुझे जबरदस्ती लाया जा रहा है। तो जितना वर्क डन आप इसको यहाँ से यहाँ लाने में करेंगे वो इसकी एनर्जी में स्टोर हो जाएगा। यकीन ना हो तो छोड़ के देखो, भागेगा, ठीक है, वो ऑलरेडी स्टोर हो गया है और जैसे आप उसे छोड़ेंगे वो भागेगा। तो वही सेम काम यहाँ पे gravitation में करते हैं कि ऑलरेडी एक मास रखा हुआ है, दूसरे मास को आप लेके आ रहे हैं, जितना वर्क डन आप करेंगे वो आपके यहाँ पे एनर्जी में स्टोर हो जाएगा। वैल्यू इसकी आती है work done is stored inside the body at its gravitation potential energy. यहाँ पे क्योंकि इसका और इसका फोर्स अट्रैक्टिव है तो आपको एक्चुअली नेगेटिव वर्क डन करना पड़ेगा, ठीक है। अगर पॉजिटिव चार्ज और दूसरा पॉजिटिव चार्ज को लेके आ रहे हैं तो धक्का देगा, उधर भागेगा, तो आपको जबरदस्ती लाना पड़ेगा। यहाँ पे तो ऑलरेडी अट्रैक्शन है, तो यहाँ पे तो अपने आप खुद ही भागा चला रहा है, तो वर्क डन यहाँ पे नेगेटिव आया था। इसका डेरिवेशन है, लेकिन डेरिवेशन अभी हम अवॉइड कर रहे हैं, आपको ये डेटा याद रखना है। U is equal to या change in potential energy is equal to G M M by R, ठीक है। आपका G कैपिटल G है और अर्थ की बात करें तो mass of earth, radius of earth, या फिर जो आपका अर्थ से डिस्टेंस है वो, और M आपका वो मास जिसको आप लेके आ रहे हैं। Gravitation potential energy of a body at a height H, ये डायरेक्ट फॉर्मूला आपको ध्यान रखना है। यहीं पे आर की जगह आपने आर प्लस एच रख दिया है और इसी को कई बार जी के टर्म में हमें आंसर देना होता है, तो यहाँ पे मैंने आर ई से मल्टीप्लाई किया, डिवाइड किया, ये फॉर्मूला आ जाएगा। ये दोनों फॉर्मूले आपने ध्यान रखना है। आ, तो ये भी आपको ध्यान होना चाहिए, ये भी आपको ध्यान होना चाहिए, डायरेक्ट इन फॉर्मूले की जरूरत पड़ती है आपको, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं बेटा। Gravitation पोटेंशियल, पोटेंशियल होएगा आपका, हम कहते हैं at a point gravitation field potential is defined as negative of work done per unit, per unit mass. तो जो भी आपका जितना भी आपने काम किया एक 10 किलो के ऑब्जेक्ट को लाने के लिए, उसी का अगर आप 1 किलो की बात कर लें तो उसको 10 के लिए 12 के लिए आप उसे मास से मल्टीप्लाई कर लेंगे, तो पोटेंशियल जो है वो हम कहते हैं आपके एनर्जी का रेट है, एनर्जी का बहाव है कि पर यूनिट मास कितना वर्क डन करना पड़ा है, ठीक है। सो ये आपका पोटेंशियल कहते हैं in shifting a mass from some reference point usually to infinity to a given point, और इसकी वैल्यू जो है इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल के इक्वल करेंगे तो E G dot D R करके आ जाती है, या फिर इसको ऐसे देखना है आपका जो पोटेंशियल है वी, उसको आप लिखते हैं minus G M by R से, ठीक है। G M M by R था, एम से डिवाइड कर दिया तो जी एम बाई आर हो गया। क्वालिटी इसकी है कि स्केलर फिजिकल क्वांटिटी है, यूनिट इसकी जूल पर किलोग्राम या फिर metre per second, metre square per second square होगी, इसको ध्यान रखना। डायमेंशन इसके ये हो जाएंगे, तो डायमेंशन इसके एल स्क्वायर और टी माइनस टू ये आपके डायमेंशन हो जाएंगे, ठीक है। ऑलराइट, नेक्स्ट यहाँ पे बात करें डिफरेंट बॉडीज़ का। यूजुअली नीट में ये सवाल नहीं पूछा जाता है, बट क्रैश कोर्स है, एक मिनट लगेगा, मैं आपके लिए रिवाइज करवाना चाहूँगा because I want this to be exhaustive, है ना। कोई भी चीज़ छोड़ी नहीं हमने आखिरी टाइम पे भी, तो हम चाहते हैं ऐसा कवर हो। तो यूनिफॉर्म सॉलिड स्फेयर है, उसके लिए जब आप पोटेंशियल बनाएंगे, एग्जैक्ट सेम चीज़ हम इलेक्ट्रोस्टैटिक में कर चुके हैं बाय the way. वहाँ पे वी इनसाइड है, उसको आप लिखेंगे G M by R two R three V, ये आपका R minus three minus R by R का स्क्वायर, ये आपका फॉर्मूला हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। इलेक्ट्रोस्टैटिक में यही पोटेंशियल आपका फॉर्मूला आया था, माइनस इसको आपने लिखा था K Q by two R cube और आर क्यूब था ये, R cube two R cube three R square minus R square, exact वही फॉर्मूला यहाँ पे पोटेंशियल इनसाइड का है, ठीक है। सरफेस पे minus G M by R value होगी, आउटसाइड इसका माइनस जी एम बाई छोटा आर वैल्यू होगी जो आपका एक्चुअल डिस्टेंस है। स्फेरिकल शेल की बात करेंगे तो स्फेरिकल शेल के लिए इनसाइड जो वी है आपको minus G M by R आएगा और सरफेस पे जी एम बाई आर होएगा, outside minus G M by R होएगा। यूनिफॉर्म सर्कुलर रिंग की बात करेंगे तो एक्सिस पे G M by A square plus R square under root, ये आपकी वैल्यू होएगी। ये सेम वैल्यू वहाँ पे इलेक्ट्रोस्टैटिक में थी, वहाँ पे आपने लिखा था K Q divide by R square या A square X square plus R square का होल अंडर रूट, ये सेम वैल्यू आपकी इलेक्ट्रोस्टैटिक में थी, वही आपके फॉर्मूले यहाँ पे दोबारा रिपीट टेलीकास्ट हो रहे हैं। सेंटर पे जी एम बाई ए होएगा। एक चीज़ और ध्यान रखना यहाँ पे, एक्सप्लिसिटली नहीं लिखा है यहाँ पे, बट इसको ऐसे देखना, वी एट सेंटर जो है वो आपका three by two V at surface होता है, ठीक है। यही सेम चीज़ इलेक्ट्रोस्टैटिक में थी और ये यहाँ पे होगी। यहाँ पे अगर आर की वैल्यू आप जीरो रख देंगे तो ये three by two G M by R आ जाएगा, जो कि सरफेस के थ्री बाई टू है। तो आपका अलाइट, तो आपका सेंटर पे पोटेंशियल जो है वो सरफेस से three by two one point five time ज़्यादा होता है, इसको आपने ध्यान रखना है। अलाइट, चलो आगे बढ़ते बेटा, एस्केप वेलोसिटी की बात करते हैं। एस्केप वेलोसिटी आपका वो है कि आपको मान लो पेन नहीं पसंद या कोई एक इंसान नहीं पसंद, आप चाहते हैं दफा हो जाए यहाँ से, और दफा कैसे, बिल्कुल बाहर निकल जाए ब्रह्मांड से, तो आप उसको एक रॉकेट पे लॉन्च करेंगे, ऐसी उसको वेलोसिटी देंगे कि पूरा वो ब्रह्मांड क्रॉस कर जाए, ठीक है, पूरा यूनिवर्स क्रॉस कर जाए। Minimum velocity with which a body must be projected so as to enable it to just overcome the gravitational pull. Earth का ग्रेविटेशनल पुल जहां तक जा रहा है उससे बाहर निकल जाए वो, ठीक है। सो, उसको हम कहते हैं gravitation वेलोसिटी। तो ये अगर आप बात करेंगे तो अर्थ के आपने इतनी काइनेटिक एनर्जी उसको दी है, half M V square, V E आपकी एस्केप वेलोसिटी है, और आप चाहते हैं वो जो आपका अर्थ का अट्रैक्शन है G M M by R, जो उसकी पोटेंशियल एनर्जी है उससे दूर चला जाए। इनको जब आप इक्वेट कर देंगे तो आपकी एस्केप वेलोसिटी बराबर आ जाती है। इसके वो हो जाएगा under two G M by R. ये आपको डेटा ध्यान रखना है, ये आपको रात को दो बजे भी ध्यान होना चाहिए, डायरेक्ट इसके ऊपर सवाल बनते हैं, under root two G M by R. और इसी को आप चाहते हैं जी के टर्म में लिखना तो under root two G by R इसकी वैल्यू हो जाएगी, ठीक है। आई होप ये चीज़ आपको क्लियर है।
इसी को अगर डेंसिटी के टर्म में रखना होगा, ये अलग अलग फॉर्मूले अलग अलग सवालों में इसकी ज़रूरत पड़ती है। डेंसिटी के टर्म में रखना होगा तो जी की वैल्यू ऑलरेडी हमने बात की थी अभी, फोर पाई बाय थ्री रोज वो आता है, उसी को वैल्यू को यहाँ पे हमने रख दिया, तो ये आपकी जी डेंसिटी के टर्म में हो जाएगा। बहुत बार सवाल ऐसे पूछे हुए हैं कि ये आपकी एस्केप वेलोसिटी अर्थ की तो इतनी है, एक और कोई प्लेनेट है जिसकी डेंसिटी डबल है, रेडियस भी डबल है या रेडियस चार गुना है, बताओ वहाँ पे एस्केप वेलोसिटी की रेशियो क्या होएगा। सो आप डायरेक्ट ये फॉर्मूला यूज़ कर सकते हैं, फॉर्मूला आपने ध्यान रखना है। आ, इसी को जब हम कैलकुलेट करते हैं तो हमारी वैल्यू आती है 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड। इसको जब आप कैलकुलेट करते हैं यहाँ पे तो 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड, ध्यान रखना इतनी वेलोसिटी आपको इस पेन को या उस इंसान को देनी पड़ेगी अगर आप चाहते हो हमेशा के लिए आपकी नज़रों से दूर हो जाए। तो ये आपकी एस्केप वेलोसिटी की वैल्यू है, ठीक है। If body is projected with velocity greater than the escape velocity, अगर आपने नीट में तो नहीं पूछा है ऐसे सवाल अभी तक, बट मेंस में ऐसे सवाल पूछे हुए हैं कि अगर आपने किसी पार्टिकल को ऐसी वेलोसिटी दी जो एस्केप वेलोसिटी से ज़्यादा है, आपको ज़्यादा ही खुंदक थी, आपने कहा बिल्कुल ही वो वापस मत आइए, I just want to make sure, guarantee है कि अभी कतई ना आए, तो 11.2 की बजाय आपने 15 दी उसको। If that is the case तो फाइनल उसकी जो एनर्जी होगी जब वो इन्फानाइट पे पहुंचेगा तो वहाँ पे उसके पास काइनेटिक एनर्जी थोड़ी सी बाकी होगी, सारी उसकी पोटेंशियल को ओवरकम करने में कंज्यूम नहीं हुई, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान रखना। तो उसकी फाइनल वेलोसिटी आएगी, एनर्जी कंजर्वेशन करके आप वो वेलोसिटी निकाल सकते हैं, है। चलो एस्केप वेलोसिटी, एस्केप वेलोसिटी की बात करते हैं बेटा। ये ऐसे सवाल पूछे हुए आपसे कि मून पे एटमॉस्फेयर क्यों नहीं है। अगर यहाँ पे आप कैलकुलेट करेंगे वी आर एम एस, जो आपकी गैसेस की रूट मीन स्क्वायर वेलोसिटी होती है, उसके लिए हम ये फॉर्मूला यूज करते हैं। उस फॉर्मूले को जो हमने कैलकुलेट किया मून की सरफेस के लिए, तो उसकी वैल्यू मून की जो एस्केप वेलोसिटी उससे ज़्यादा आई। इसका मतलब ये कि अगर वहाँ पे किसी ज़माने में आज से कुछ मिलियन बिलियन साल पहले गैस रही भी होगी, पर क्योंकि गैस मॉलिक्यूल की एस्केप वेलोसिटी कम है, आर एम एस वेलोसिटी ज़्यादा है, तो सारी गैस भाग गई। कहाँ भागी वी डोंट नो, बट अब वहाँ पे गैसेस नहीं है मून के एनवायरनमेंट में, उसका रीज़न ये है। Right. Energy to be given on a stationary object on the surface of the earth so that total energy becomes zero. This is called escape energy. तो कई बार ये टर्म ध्यान रखना, हम ही कहते हैं एस्केप वेलोसिटी तो गए, कितनी वेलोसिटी दें। अगर आपसे पूछा जाए कितनी एनर्जी दें, तो उसका आंसर आपका हाफ एम वी स्क्वायर या G M M by R होएगा। इतनी एनर्जी देंगे तो वो बस बाहर भाग जाएगा। सो इसको टर्म को हम कहते हैं escape energy. I just wanted to make sure कि आपको ये टर्म पता हो, इसको हम एस्केप एनर्जी कहते हैं। If the escape velocity of a body is equal to the velocity of light, ये एक और सवाल है जो आपसे एम्स में एक बार पूछा गया है और एच सी वर्मा में इसके ऊपर सवाल है कि किसी सरफेस पे अगर ऐसा है कि उसकी जो वेलोसिटी है एस्केप वेलोसिटी, उसकी वैल्यू सी के बराबर है, ठीक है, उस केस में क्या होएगा, तो nothing can escape, not even light, और ऐसी चीज़ों को हम बोलते हैं ब्लैक होल। तो ब्लैक होल की अगर रेडियस की बात करेंगे तो वही वाला फॉर्मूला जो हमने बात की थी अभी कि आपका वी ई जो है, V E that is equal to under root Two G M by R, ठीक है, ये वैल्यू हो गई। और यहाँ पे ई की वैल्यू आपने सी में रख दी, स्क्वायर करके आर इधर लाया वगैरह वगैरह, तो आपके जो आर की वैल्यू है वो आ जाएगी two G M by C square. ये आपका रेडियस ऑफ ब्लैक होल हो जाएगा, सो that आपके कोई भी चीज़ वहाँ से एस्केप ना कर पाए। अगेन थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट है, तो रेडियस आपका इतना हो जाएगा, इतना होना चाहिए सो that light भी एस्केप ना कर पाए, ठीक है। आई होप ये चीज़ आप याद रखेंगे। राइट, नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं आपके सैटेलाइट की। तो सैटेलाइट इज, जैसे हम ये कहते हैं अर्थ है, हमारा नेचुरल सैटेलाइट मून है। सो आपका प्लेनेट है और सैटेलाइट उसके अराउंड और ऑर्बिट में आपके गोल गोल घूम रहा है। सिमिलरली हम यहाँ कहते हैं कि हमने जो आर्टिफिशियल सैटेलाइट भेजे हुए हैं, तो कुछ सैटेलाइट उसमें जियो स्टेशनरी सैटेलाइट है, कुछ सैटेलाइट आपके पोलर सैटेलाइट है, और अलग अलग सिनेरियोज के आपके सैटेलाइट के सवाल आते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं सैटेलाइट की ऑर्बिटल वेलोसिटी क्या होगी। ना ऑर्बिटल वेलोसिटी की जब बात करते हैं, हम ये कहते हैं it is the velocity required to put the satellite into its orbit around the earth. Earth के अराउंड आपको कोई सैटेलाइट रखना है ऑर्बिट में, तो उसकी वेलोसिटी आपको पहले देनी होगी। और इसके लिए हम ये करते हैं कि आपका सेंट्रीपिटल फोर्स जो आपको है वो gravitation फोर्स प्रोवाइड करेगा। तो जो सैटेलाइट गोल घूम रहा है, यहाँ पे आपका अंदर जो नेसेसरी सेंट्रीपिटल फोर्स अप्लाई हो रहा है, तो अंदर जो नेसेसरी सेंट्रीपिटल फोर्स अप्लाइड हो रहा है वो आपका ग्रेविटेशनल फोर्स है, उसकी value M V square by R के बराबर होएगी। आर आप कैंसिल कर दें, वी की वैल्यू निकालेंगे तो ये आपकी under root G M by R value आ जाएगी। आर यहाँ पे ध्यान रखना, ये आपका रेडियस ऑफ ऑर्बिट है, आपका रेडियस ऑफ अर्थ नहीं है, ये ये रेडियस ऑफ ऑर्बिट है। इसी को आर ई प्लस एच भी लिखते हैं कुछ जगह पे हम। When it revolves very close to surface of earth, तो डायरेक्ट आपसे ऐसे सवाल पूछे हुए हैं कि सैटेलाइट है जो बिल्कुल ही अर्थ के बिल्कुल ऐसे वो गोल यहाँ पे ऐसे घूम रहा है और पेड़ों से टकराता हुआ, बिल्डिंग से टकराता हुआ, नॉट एग्जैक्टली बट सैटेलाइट है बहुत क्लोज टू अर्थ है, तो उस केस में आर की वैल्यू आप यहाँ पे, हाँ इसकी वैल्यू आप रेडियस ऑफ अर्थ के बराबर रख देते हैं, कैलकुलेट करते हैं तो इसकी वैल्यू आपकी लगभग एट किलोमीटर पर सेकेंड आती है। डेटा को ध्यान रखना, कई बार डायरेक्टली ये पूछा हुआ है आपसे। यहाँ पे एक चीज़ और है, अगर आप एस्केप वेलोसिटी और ऑर्बिटल वेलोसिटी को कंपेयर करेंगे तो उनके बीच में अंडर रूट टू का फैक्टर आता है, बिकॉज आपकी जो एस्केप वेलोसिटी आई थी, मैं यहाँ पे फिर लिख देता हूँ आपके लिए, दैट विल बी वो आई थी आपकी टू जी एम बाई आर, ठीक है। ये आपकी ऑर्बिटल वेलोसिटी आई थी close to surface of earth, और अगर इसी को आप रेडियस सैटेलाइट के वहाँ पे बात करेंगे तो इस आर की जगह आप छोटा आर यूज़ कर सकते हैं, ये आपकी escape velocity from a satellite हो जाएगी। इन दोनों के बीच में आपका अंडर रूट टू की रिश्तेदारी है, ये आपका रेशो रहेगा, राइट। या इसी पे आगे फॉरवर्ड करें, टाइम पीरियड की बात करेंगे तो टाइम पीरियड आपका आता है सरकमफ्रेंस ऑफ द ऑर्बिट, जो आपका सरकमफ्रेंस है और उसकी जो आपकी वेलोसिटी है, उन दोनों का रेशो आपका टाइम पीरियड कहलाएगा। इसको जो आप कैलकुलेट करेंगे तो ये जो वैल्यू आती है ये आपकी बन जाएगी ये वाली वैल्यू, ठीक है। तो इसमें ध्यान रखना केपलर का जो लॉ है, केपलर का लॉ भी पढ़ेंगे थोड़ी देर में, वो कहता है आपका T square T square is proportional to R cube, वो लॉ यहाँ पे एप्लीकेबल है। आपका टी स्क्वायर जो है वो आर क्यूब के प्रोपोर्शनल हो गया, ये आपका यहाँ टाइम पीरियड हो जाएगा, ठीक है। और इसकी दूसरी वैल्यू है, ये सारे फॉर्मूले आपको ध्यान रखने, इनमें से कोई भी इस्तेमाल हो सकता है आपका। Time period of nearby satellite है, तो जो सैटेलाइट बिल्कुल close to surface of earth यहाँ घूम रहा है, उसका अगर आप टाइम पीरियड देखेंगे तो उसकी वैल्यू जब 8 किलोमीटर पर सेकंड तो उसकी स्पीड आई थी, और इसे कैलकुलेट करेंगे तो 84.6 या फिर 1.4 आवर्स जो है ये आपका टाइम पीरियड आ जाता है। इसी को फर्दर आगे बढ़ाते हैं कहानी इसकी, तो हम यहाँ पे कहते हैं geo stationary satellite. Geo stationary satellite वो हैं जो हर वक्त ये अर्थ आपके ऐसे घूम रही है, वो सैटेलाइट आपका एग्जैक्ट उसके साथ साथ, तो जैसे जैसे अर्थ घूमेगी वो सैटेलाइट भी एग्जैक्ट उस पॉइंट के ऊपर, मेरे ऊपर एग्जैक्ट किसी एक सैटेलाइट को नजर रखनी है कि मैं दिन भर क्या कर रहा हूँ, वो सैटेलाइट आपका ऐसे ऐसे घूमेगा, provided I am at equator, ठीक है। Satellite which appears stationary relative to earth is called geostationary satellite, geosynchronous satellite, या फिर इसको ध्यान रखना कम्युनिकेशन सैटेलाइट। एक बार आपसे सवाल ये पूछ लिया गया था कम्युनिकेशन सैटेलाइट, तो उसके ऊपर कुछ तो भी कहानी कर रहे थे, ध्यान रखना है कम्युनिकेशन सैटेलाइट अगर ये वर्ड यूज हो रहा है, जियो सिंक्रोनस सैटेलाइट वर्ड यूज हो रहा है, इसका मतलब जियो स्टेशनरी है, ठीक है। इसकी खास बात यह है कि जियो स्टेशनरी सैटेलाइट जो उसका टाइम पीरियड एग्जैक्ट 24 घंटे होएगा, तो अर्थ अपने एक्सिस पे घूमने में 24 घंटे लगा रही है, इस सैटेलाइट को भी 24 घंटे का ही टाइम लगना चाहिए, ठीक है। हाइट ऑफ जियो स्टेशनरी, इसको जब आप कैलकुलेट करते हैं, height of geo stationary satellite जो है वो हाइट जो है आपकी वो सिक्स आर आ जाती है from the surface of earth, centre से सेवन आर होएगी, और सिक्स आर की जब आप कैलकुलेशन करते हैं तो ये लगभग थर्टी सिक्स थाउजेंड किलोमीटर इसकी वैल्यू होती है, राइट। एंगुलर मोमेंटम ऑफ सैटेलाइट, तो सैटेलाइट की अगर बात करेंगे उसका एंगुलर मोमेंटम, एंगुलर मोमेंटम को हम एम वी आर लिखते हैं, वी की वैल्यू आपने यहाँ पे लिखी under root G M by R, उसको सॉल्व करेंगे तो आपका एंगुलर मोमेंटम जो है वो आर के अंडर रूट के प्रोपोर्शनल होता है, ठीक है। सिमिलरली यहाँ पे बात करेंगे एनर्जी ऑफ सैटेलाइट की, तो एनर्जी ऑफ सैटेलाइट की जो बात करेंगे, जो पोटेंशियल एनर्जी होती है उसको आप लिखते हैं जी एम एम बाई छोटा आर, ये आपकी पोटेंशियल एनर्जी होएगी। काइनेटिक एनर्जी होएगी G M M by two R, ये डेटा आपको ध्यान रखना है। टोटल एनर्जी इन दोनों को ऐड करके आएगी, उसकी वैल्यू होएगी minus G M M by two R, ये आपकी टोटल एनर्जी की वैल्यू होएगी, ठीक है। राइट, यहाँ पे अगर हम बात करेंगे इसी का ग्राफ की, तो ये ग्राफ आपको फिर ध्यान रखना है। जब आपका सैटेलाइट ऐसे इलिप्टिकल पाथ में मान लो घूम रहा है यहाँ पे, उस केस में यहाँ पे आपका सन है और ये आपका अर्थ है, ठीक है। अर्थ और सन की अगर हम बात कर रहे हैं तो यहाँ पे काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी और जो ग्राफ बनेंगे, ग्राफ अगर आ जाए तो उसको ध्यान रखना। Kinetic energy as we know हमेशा पॉजिटिव होती है, तो काइनेटिक एनर्जी आपका जो है G M by two R, G M M by two R, वो ये पॉजिटिव ग्राफ है। और आपके दो ग्राफ बनेंगे, एक पोटेंशियल एनर्जी का, एक टोटल एनर्जी का। पोटेंशियल एनर्जी क्योंकि इसकी वैल्यू अगर देखोगे टोटल एनर्जी है G M M by two R और आपकी पोटेंशियल एनर्जी है G M M by R minus sign के साथ, तो आपकी टोटल एनर्जी की वैल्यू वन बाय टू से डिवाइड हो रही है as compare to potential energy, तो उसकी वैल्यू हमेशा थोड़ी सी कम रहेगी। ये आपके दो ग्राफ होंगे, इन दो ग्राफ्स को आपने ध्यान रखना है, ठीक है। सो ये काइनेटिक एनर्जी का और ये आपकी टोटल और पोटेंशियल एनर्जी का ग्राफ, ऑलराइट।
चलो next question. Question says the work done to raise a mass m from the surface of earth to a height h which is equal to radius of earth is. आप नीट 2019 का सवाल है, 19 में देखो दो सवाल पूछे आपसे। तो सिनेरियो ये है कि ये आपका सेंटर ऑफ अर्थ, आपने यहाँ पे एक बॉडी को यहाँ से यहाँ पे h हाइट पे राइज किया है और h की वैल्यू आ रही है, तो ये बताना है कितना वर्क डन करना पड़ेगा। तो ये बात अपने को पता है, वर्क डन जो है that will be equal to, क्योंकि आप उसको स्लोली स्लोली राइज कर रहे हैं तो काइनेटिक एनर्जी में चेंज आप जीरो मानेंगे। Work done by external that will be equal to change in potential energy. तो चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी का मतलब होएगा, इसको आप लिखेंगे potential energy final minus potential energy आपकी इनिशियल, दोनों के बीच का डिफरेंस ये कर देंगे। ऑलराइट, तो आपका जो वर्क डन आएगा that will be equal to potential energy final, h height पे जब आप पहुंचे तो उसकी पोटेंशियल एनर्जी आप लिखेंगे G M M divided by R E plus H. H की वैल्यू अपने को ये पता है, यहाँ पे आर ई दी हुई है, उसको हम यहाँ डाल देंगे। आ, ये आपकी फाइनल माइनस इनिशियल एनर्जी थी minus G M M by R E. Alright, इसको जब आप सॉल्व करेंगे तो वैल्यू पॉजिटिव हो जाएगी। जी आ गया जी एम एम बाय, तो आप कॉमन ले लेते हैं, तो ये वाला बचेगा one by R E minus ये बचेगा आपका नेगेटिव है, ये बचेगा one by two R E. Alright, इसको जब एलसीएम लेंगे टू आर ई आएगा, टू में से माइनस वन होएगा तो आपका ये बचेगा। तो आपका जो फाइनल आंसर आया इसका जो आ जाएगी वैल्यू वो आएगी G M M divided by two R E, ये वैल्यू होगी। नाउ इसको आपको जी के टर्म में देखना है, चार ऑप्शन है, जी के टर्म में देखना है। तो जी के टर्म में निकालने के लिए क्या करेंगे, इसको आप आर ई से मल्टीप्लाई करें, आर ई से डिवाइड करें। सो उस केस में G M R E R E ये वैल्यू बन जाती है आपकी G M by R square छोटा जी। सो जो वर्क डन आ गया ये बन गया, ये हो जाएगा आपका G multiplied by M multiplied by R E divided by two. Hence M G R by two, option number D, that will be our final right answer. Next question, NEET के 2016 का सवाल है। क्वेश्चन से satellite of mass M is orbiting earth of radius r at a height h from its surface. The energy of satellite in terms of G naught, हमें बताना है in terms of G naught उसकी टोटल एनर्जी क्या होएगी। Where G naught is the acceleration due to gravity at the earth surface, earth की सरफेस पे जी आपका क्या होता है हमें पता है, ठीक है। अगेन ये जब हम फॉर्मूला कर रहे थे तब मैंने आपको बताया था कि फॉर्मूला आपको यहाँ ध्यान रखना है, वो आपसे नीट 2016 में पूछा हुआ है, तो एक काम करते हैं इसको डिराइव कर लेते हैं, ठीक है। सो ये सिनेरियो है कि ये आपकी अर्थ, ये सेंटर ऑफ अर्थ, आर ये आपका रेडियस, एच हाइट पे आप इसको ले गए। यहाँ पे हमें बताना है टोटल एनर्जी को हम क्या लिखेंगे। ना टोटल एनर्जी को जब भी हम बात करते हैं बेटा, टोटल एनर्जी को हम लिखते हैं total energy will be equal to minus G M M divided by two R, छोटा आर, उसको आप लिखेंगे आर ई प्लस एच, ये आपकी टोटल एनर्जी की वैल्यू होगी। नाउ इसको हमें जी नॉट की टर्म में जवाब देना है, क्या होएगा, तो इसी को अगर मैं आर ई स्क्वायर से मल्टीप्लाई करूँ और आर ई स्क्वायर से डिवाइड करूँ और उसके बाद अगर आप नोटिस करेंगे G M by R E square, इसको आप छोटा जी लिख सकते हैं। सो आपका जो एक्सप्रेशन बन जाएगा ये बनेगा minus M G naught R E का square divided by twice R E plus H, ठीक है। ये आपकी टोटल एनर्जी का फाइनल एक्सप्रेशन आ गया। बेस्ड ऑन दिस हम कह सकते हैं M G R E, alright, based on this हम कह सकते हैं कि आपका option B, this would be the right answer. Next question, question says escape velocity of a body of 1 kilogram mass on a planet is 100 meter per second. Uh, तो एक कोई रैंडम प्लेनेट है, उस पर एक किलो का मास है, उसकी एस्केप वेलोसिटी की वैल्यू अपने को 100 मीटर पर सेकंड दे रखी है उस प्लेनेट पे। हमें बताना है gravitation potential energy of the body on that planet, आपको बताना है gravitation पोटेंशियल एनर्जी की वैल्यू ऑन द सरफेस क्या होगी। नाउ uh, हमें ये पता है एस्केप वेलोसिटी का जो फॉर्मूला है, मैं आपके फॉर्मूले पहले लिख रहा हूँ, उसको आप लिखते हैं टू एस्केप वेलोसिटी है, उसका फॉर्मूला हम लिखते हैं this will be equal to twice G M by R, ठीक है। ये आपकी escape velocity from the surface of planet होती है। और जो आपकी पोटेंशियल एनर्जी है उसको आप लिखते हैं minus G M M by R E, या आर आप ये इसकी वैल्यू ऐसे लिखते हैं। नाउ यहाँ से अपने को एक्सप्रेशन आएगा जी एम बाई आर का, उसको हम यहाँ इंसर्ट कर देंगे, पोटेंशियल एनर्जी की वैल्यू आ जाएगी। तो यहाँ पे अपने को अगर इसको देखेंगे हम, एस्केप वेलोसिटी जो है उसकी वैल्यू दे रखी है hundred, that will be equal to under root two multiplied by G M by R. दोनों तरफ अगर हम स्क्वायर कर दें तो ये आपका टेन टू द पावर फोर बन जाएगा। तो यानी कि हो गया जी एम जो है उसकी जी एम बाई आर, उसकी वैल्यू हो गई ten to the power four divided by two, ये जी एम बाई आर की वैल्यू हो गई, उसको यहाँ इंसर्ट कर देते हैं तो आपकी जो पोटेंशियल एनर्जी आएगी ये होगी minus G M by R बन गया आपका ten to the power four by two multiplied by mass अपने को वन किलोग्राम दे रखा है। सो ये आंसर है। इसको इस टर्म में अगर सॉल्व करना है आपने तो टेन टू द पावर फोर का मतलब टेन थाउजेंड, उसको आप डिवाइड करेंगे टू से तो बन जाएगा minus five thousand joule. So this will be our final answer. So minus sign के साथ option A would be the correct choice. Alright, next सवाल आपके नीट का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। Question says escape velocity for a rocket from earth is 11.2 kilometre per second. तो आपको 11.2 kilometre per second escape velocity दे रखी है। Its value on a planet where acceleration due to gravity is double, वहां पे जो एक और आपका हाइपोथेटिकल प्लेनेट है वहां पे छोटे जी की वैल्यू डबल है, दैट ऑन अर्थ क्या डबल है वहां पे, and diameter of the planet is twice, उसका डायमीटर भी डबल है, वहां पे आपकी एस्केप वेलोसिटी की क्या वैल्यू होगी किलोमीटर पर सेकंड में। चार ऑप्शन अपने को दिए हुए हैं। मैं बात अपने को पता है कि v जो एस्केप वेलोसिटी है उसको आप लिखते हैं अंडर रूट, अच्छा इसको हम लिखते हैं टू जी एम बाई आर, उसी को मैंने कहा था फॉर्मूले आपको ऐसे भी ध्यान रखने, इसको आप लिखेंगे टू जी आर, ठीक है। ये आपकी एस्केप प्लेनेट और ये R E radius of earth आएगा, जी आपका ये है, तो हमें प्लेनेट पे बताना है, तो velocity of planet divide by escape velocity on planet divide by escape velocity of earth, ये हो जाएगा आपका G E divided by R E, नहीं sorry G P divide by R P divide by G E by R E. Now ये वैल्यू जो है, this implies velocity, escape velocity on that planet will be equal to G R और जी ई की बात करेंगे तो ये जी की, uh, वहाँ पे जो जी है वो डबल है, so this will be equal to under root में ये रेशियो आपका ट्वाइस आ जाएगा। डायमीटर डबल है तो रेडियस भी डबल हो जाएगा, so this will be equal to multiplied by two और मल्टीप्लाइड बाय वी ई को यहाँ से उधर ले जाएं, सो वी ई की इधर वैल्यू आ जाएगी। So V P will be equal to twice V E, और वी ई की वैल्यू क्योंकि अपने को 11.2 दे रखी है, so this will be equal to twice multiplied by 11.2 kilometre per second, so इसकी वैल्यू हो जाएगी 22.4 किलोमीटर पर सेकेंड। ये आपका फाइनल आंसर आ जाएगा। बेस्ड ऑन दिस कह सकते हैं हम कि option C will be the correct choice. Alright, इसके बाद नेक्स्ट बात करते हैं आपके केपलर्स लॉ की, ठीक है। Kepler's law of planetary motion. तो Kepler scientist he gave three laws for planetary motion कि जितने भी आपके प्लेनेट सन के अराउंड गोल गोल घूम रहे हैं या यूनिवर्स में कहीं पे भी प्लेनेटरी मोशन हो रहा है, they will follow these three laws. तो पहला लॉ है अपना, वो कहता है it's called law of orbits. It says every planet moves around the sun with in elliptical orbit with sun as one of the foci. तो इलिप्टिकल पाथ को अगर आप देखेंगे तो सर्कल में तो आपका एक सेंटर होता है, इलिप्टिकल पाथ में हम कहते हैं दो सेंटर उसको मानते हैं, उनको हम फोकाई नाम देते हैं। तो सन को वन ऑफ द फोकाई होना होगा हर प्लेनेट के लिए, ठीक है। इसी तरह आपके प्लेनेट मूव करेंगे यहाँ पे। ये आपका पहला लॉ है। दूसरा लॉ ये कहता है, सेकंड लॉ कहता है the line joining the sun, ये आपका लॉ ऑफ एरिया भी कहलाता है। The line joining the sun to the planet sweeps equal areas in equal amount of time. Equal interval time में आपकी एरियल वेलोसिटी जो है, एरियल वेलोसिटी को ऐसे समझ सकते हैं जैसे आपने कार में या बस में जब बारिश होती है तो विंड वो उसको वाइपर्स होते हैं, ठीक है। तो आपका जो कार पे पानी वो होता है तो उसको वाइपर उसको ऐसे ऐसे क्लीन करते हैं, तो ये कहलाती है उसकी एरियल वेलोसिटी, जो एरिया उसने स्वीप किया है, ठीक है। तो अगर आपका ये फोकाई है और प्लेनेट यहाँ से यहाँ जा रहा है तो इस फोकाई पे जो उसने एरिया कवर किया है, जो एरिया झाड़ू लगाया है, जो एरिया स्वीप किया है, उसको आप यहाँ पे एरियल वेलोसिटी कहेंगे। According to this law planet will move slowly when it's farthest from the sun and more rapidly when nearest the sun. तो इलिप्टिकल पाथ में आपकी वेलोसिटी जो है किसी भी प्लेनेट की सेम नहीं होगी। सर्कुलर में तो हमने सेम माना, orbital velocity G M by R करके अंडर रूट लिया, उसको वेलोसिटी हमने कहा सबकी सेम है। लेकिन पाथ आपका इलिप्टिकल है तो आपकी वेलोसिटी यहाँ पे ज़्यादा होएगी, यहाँ पे वेलोसिटी आपकी कम होएगी, ठीक है। आ, ये आपका ये भी कहता है D A by D T जो है ये आपकी एरियल वेलोसिटी कहती है, एरियल वेलोसिटी कहलाती है। इसको हम कहते हैं D A by D T, कितना एरिया आपने कितने टाइम में कवर किया है, इसको आप एल बाई टू एम लिखते हैं, वेयर एल आपका एंगुलर मोमेंटम है, ठीक है।
ऑलराइट, थर्ड लॉ कहता है आपका, ये बड़ा इंपॉर्टेंट लॉ है। इसके अच्छा इसी के ऊपर पहले ही देख लेते हैं स्पीड अपोजी और पेरिजी पे जो आपकी स्पीड आती है। तो अगर यहाँ पे स्पीड देखेंगे आप इस जगह पे और इस जगह पे, ठीक है, वी वन वी टू की यहाँ बात कर लेते हैं, तो यहाँ पे जो स्पीड आएगी आपकी वो उसको ये लिखते हैं। हालांकि इसमें नीट में आज तक सवाल नहीं पूछे हुए, बट क्योंकि मुझे पता है और मैं चाहता हूँ आपको भी पता हो, यहाँ पे हम लिखते हैं G M by A one plus E one plus one minus E divide by one plus E. यहाँ पे one plus E divide by one minus E हो जाता है और ई आपका असेंट्रिसिटी ऑफ इलिप्स कहलाता है। तो ई इज अ फैक्टर जो आपका मेजर एक्सिस और माइनर एक्सिस के बीच का रेशो बताता है कि उनका बीच का रेशो क्या है, ठीक है। अगेन बहुत ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, ये सिर्फ फॉर्मूला मैं इसलिए बता रहा हूँ कि आपको पता रहे कि ये फॉर्मूला है और वेलोसिटी यहाँ पे आपकी अलग अलग होती है। ग्रेविटेशनल, और एक चीज़ ध्यान रखना है यहाँ पे बड़ा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ग्रेविटेशनल फोर्स आपका सेंट्रल इन नेचर है, इस वजह से आपका torque on the planet about sun, angular momentum of the planet और uh, ये आपका ऑलराइट इसको पढ़ देता हूँ मैं, ग्रेविटेशनल फोर्स या सेंट्रल फोर्स जो torque on planet relative to sun is always zero, hence angular momentum of the planet और सैटेलाइट इज ऑलवेज कांस्टेंट। तो आपका एंगुलर मोमेंटम हमेशा कांस्टेंट होएगा बिकॉज सन के अबाउट टॉर्क आपका जीरो रहेगा because it's a central force, ठीक है। चलो इसके ऊपर अगला सवाल सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन से time period of geostationary satellite is 24 hours, ठीक है, at a height of 6 R E. तो आपका 6 आर ई, आर ई आपका रेडियस ऑफ अर्थ है, वहां पे जो आपका सैटेलाइट घूम रहा है उसका टाइम पीरियड 24 आवर्स है from surface of earth. Time period of another satellite whose height is 2.5 R E from the surface. कोई अगर सैटेलाइट है 2.5 आर ई की आपके 5/2 आर ई के हाइट पे, उसका टाइम पीरियड क्या होएगा? और चार ऑप्शन अपने को दे रखे हैं। अगेन 2019 में नीट में पूछा सवाल है। तो सिनेरियो ये है कि ये आपका एलिप्टिकल पाथ और इसको हम एक्चुअली सर्कुलर पाथ ही कंसिडर करेंगे। तो ये आपका एक सैटेलाइट और ये आपका दूसरा सैटेलाइट, ठीक है, और ये आपका अर्थ। तो ये आपका 2.5 आर ई पे एक सैटेलाइट है जिसका हमें टाइम पीरियड बताना है। दूसरा ये आपका 6 आर ई की हाइट पे दूसरा सैटेलाइट है, ठीक है। ये बात अपने को पता है। हम यहाँ पे कहते हैं के प्लस और लॉ से T square will be proportional to आपका आर क्यूब, इसकी वैल्यू हम ऐसे लिखेंगे। नाउ इसको अगर देखेंगे, इसकी सेंटर से जो हाई आपका सेंटर से सरफेस से हाइट तो 6 आर ई है, पर इसको अगर सेंटर से देखेंगे तो इसका डिस्टेंस जो है वो आपका 7 आर ई हो जाएगा, बिकॉज उसमें आप आर ई ऐड करेंगे। सिमिलरली ये 3.5 इसकी वैल्यू हो जाएगी। तो यहाँ पे आप लिखेंगे T two divided by T one will be equal to, directly proportional है तो R two divide by R one का square. Now this implies T two will be equal to T one को हम उधर ले जाएंगे। आर टू की जब बात कर रहे हैं तो आर टू आया आपका 3.5, सो जो वैल्यू हो जाएगी ये 3.5 R E divided by 7 R E. अच्छा ये स्क्वायर है यहाँ पे, इसको आप स्क्वायर लिखेंगे और ये क्यूब आएगा, ठीक है। Square will be equal to cube multiplied by T one square, है तो इसकी वैल्यू रख देंगे आप, तो टी टू जो है यहाँ पे आपका टी टू जो आ जाएगा आप T two square that will be equal to, ये आपका थ्री पॉइंट फाइव बाई सेवन है और इसकी वैल्यू आपकी वन बाई टू हो जाएगी। सो वन बाई टू का क्यूब यानी कि one by eight multiplied by T one square, तो टी वन स्क्वायर हो गया आपका ट्वेंटी फोर का स्क्वायर। अंडर रूट लेंगे तो टी टू की जो वैल्यू होएगी ये आ गई one by two root two, eight का अंडर रूट आपका टू रूट टू बनता है, मल्टीप्लाइड बाय ट्वेंटी फोर। ट्वेंटी फोर से इसको डिवाइड करेंगे तो पहले बचेगा ट्वेल्व बाई रूट टू और उसको रूट टू को भी डिवाइड करेंगे तो वैल्यू आ जाएगी सिक्स रूट टू आवर्स, यानी कि option number A six root two hours, this will be the right answer. Next question, दो हज़ार अठारह में आपसे नीट में सवाल पूछा गया। Question says the kinetic energy energies of a planet in an elliptical orbit about the sun at position A, B and C are K A, K B and K C respectively. A C is the major axis, A C आपका जो है यहाँ से यहाँ, ये आपका पॉइंट ए, ये आपका point C, A is C is the major axis और आपका जो एस बी है, S B this is perpendicular to A C और ये आपकी एस जो है ये आपकी सन की पोजीशन है, आपका सन यहाँ पे है, राइट। uh, सवाल ये इसके बेसिस पे आप काइनेटिक एनर्जी पे आप क्या कमेंट कर सकते हैं। नाउ ये बात अपने को पता है कि अगर इस uh, अभी जो हमने बात की थी यहाँ पे, अगर ऑर्बिटल वेलोसिटीज की हम यहाँ पे बात करेंगे इलिप्टिकल पाथ में, तो हम कहेंगे velocity of A will be less than velocity of B will be less than velocity of C. उल्टा हो गया, राइट। हम कहेंगे वेलोसिटी ऑफ ए यहाँ पे सबसे तेज चलेगा will be greater than velocity of B will be greater than velocity of C. तो यहाँ वेलोसिटी या स्पीड जो है आपकी सबसे ज़्यादा होएगी, फिर यहाँ होएगी और यहाँ पे सबसे कम वेलोसिटी होएगी, कम स्पीड होएगी आपकी, ठीक है। उसके बेसिस पे अगर आप बात करेंगे, अब काइनेटिक एनर्जी आपकी हाफ एम वी स्क्वायर होती है, मास आपका सेम है, तो उसके बेसिस पे आप कह सकते हैं कि kinetic energy A will be greater than kinetic energy B will be greater than kinetic energy C. तो लोएस्ट आपकी सी पे होएगी, हाईएस्ट आपकी ए पे होएगी। सो बेस्ड ऑन दिस ये कह सकते हैं हम कि आपका option number B, right, option B would be the right answer, ठीक है। आई होप ये चीज़ आपको समझ में आई। Next question, question says an earth satellite S has uh, an orbit radius which is four times, orbit का रेडियस आपका फोर टाइम्स है that of communication satellite C. सवाल है पीरियड ऑफ रेवोल्यूशन उसका कितना होएगा, ठीक है, एस का। सो, ये सिनेरियो है कि ये आपकी अर्थ, ये आपका कम्युनिकेशन सैटेलाइट, सेंटर से उसका डिस्टेंस मान लीजिए आर है, दूसरा एक और सैटेलाइट जिसका डिस्टेंस आपका फोर आर है, इसका टाइम पीरियड टी है और टी अपने को पता है ट्वेंटी फोर आवर्स होता है, इसका टू टू टाइम पीरियड टू कितना होगा ये हमें बताना है। Now using Kepler's law we can say टी टू जो है वो प्रोपोर्शनल होता है R to the power three by two के, ठीक है, आ, या T square is proportional to R cube. तो यहाँ पे आप लिखेंगे T two divided by T one will be equal to R two divide by R one की power three by two. T one को उधर ले जाते हैं, विच इम्प्लाइज आपका टी वन जो टी टू है उसकी वैल्यू हो जाएगी। नाउ ये रेडियस का रेशियो अपने को फोर दिया हुआ है, so this will be equal to four to the power three by two multiplied by T one. Now four की पावर थ्री बाई टू का मतलब ये है कि फोर का पहले आप अंडर रूट करें, वैल्यू आएगी टू, फिर उसको आप क्यूब करें, वैल्यू आएगी eight. So this will be equal to T two will be equal to eight T one. Now ये बात अपने को पता है टी वन जो है एक कम्युनिकेशन सैटेलाइट का वन डे टाइम पीरियड होता है, तो टी टू का आपका टाइम पीरियड एट डेज हो गया, which means option B would be the right answer. I hope ये चैप्टर आपको समझ में आया। इसके और सवाल प्रैक्टिस करिएगा, नीट में अक्सर इसके दो सवाल आने पक्का है, लाजमी है, बहुत लाइकली है, ठीक है। And I wish you all the best, take care.